नमस्कार, sm news में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं sm news. आज हमारे साथ हैं डॉक्टर अंबेडकर बौद्ध महासभा के अध्यक्ष R S Gautam जी। आजकल बौद्ध धर्म और baba saheb को मानने वाले लोग नमोबुद्धाय जय भीम जरूर बोलते हैं, तो इसका, इसके पीछे क्या मकसद है?
देखिए, नमोबुद्धाय जय भीम बोलने का बहुत ही महत्वपूर्ण असर वो है, क्योंकि भगवान बुद्ध जो हैं उन्होंने 528 ईसा पूर्व में ज्ञान प्राप्त करने के बाद 45 वर्षों तक संपूर्ण भारत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया और बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए उन्होंने इन आडंबरों को, भगवान बुद्ध ने कहा, जब वो पंचवर्गीय भिक्षुओं को अपने सारनाथ के अंदर प्रवचन देने के लिए गए और उन्होंने जब उन्होंने भिक्षुओं ने कहा कि भाई ये श्रमण गौतम आ रहा है, ये तो इन्होंने अपना पदभ्रष्ट हो गया, हम इसको सम्मान नहीं देंगे। लेकिन उन जैसे ही भगवान बुद्ध आते गए, उन पंचवर्गीय भिक्षुओं का अब वो जो संतुलन खो बैठा और उनकी आभा को देख करके किसी ने उनका पानी लाया, किसी ने उनको आसन दिया और उनका आदर सत्कार किया। आदर सत्कार करने के बाद उन्होंने सिद्धार्थ गौतम का संबोधन किया। तो गौतम ने, भगवान बुद्ध ने कहा कि अब मैं गौतम नहीं रहा हूँ, मैं बुद्ध बन गया हूँ। और तब उन्होंने पूछा कि आपके बुद्ध का उद्देश्य क्या है, धर्म का उद्देश्य क्या है? तो उन्होंने कहा मेरे धर्म का इनके जो आत्मा और परमात्मा से कोई लेना देना नहीं है। मेरे धर्म का उद्देश्य जो है आत्मा परमात्मा से कोई लेना नहीं है, और जो आडंबर हैं इन आडंबरों से भी कोई लेना देना नहीं है, कि इन कर्म कांडों से भी मेरे धर्म का कोई लेना देना नहीं है। मेरे धर्म का उद्देश्य है मानव का मानव के प्रति क्या कर्तव्य होना चाहिए, ये मेरी पहली प्राथमिकता। दूसरी प्राथमिकता है कि मेरे धर्म का शील के पथ पर चले और तो वो उनका उद्धार हो सकता है। तो baba saheb भगवान बुद्ध ने पूरे भारतवर्ष में एक बौद्ध धर्म को जो समता पर आधारित था, न्याय पर आधारित था और जो आडंबरों से मुक्त था और आत्मा परमात्मा से मुक्त था, ऐसे धर्म को फैलाया। और ये धर्म आज विश्व का सबसे तीसरे नंबर पर स्थान है इसका, और करीब पूरे भारत संसार के अंदर बौद्ध धर्म को माना जाता है, भगवान बुद्ध को माना जाता है। और भगवान बुद्ध को इसी मानने के लिए हम उनको संबोधित करने के लिए नमोबुद्धाय करते हैं, क्योंकि हर समाज में हर धर्म में अपने अपने महापुरुषों के नाम के आगे, जैसे आप हिंदू में राम राम करते हैं, मुसलमानों में अल्लाह अकबर या वो करते हैं कि हाफा खुदा हाफिज़, ईसाइयों में ऐसा करते हैं। इसी तरह से बौद्ध धर्म भी अपना प्रतीक है और इन्होंने अच्छे काम किए हैं। इस काम के लिए हम इनको नमोबुद्धाय करते हैं। अब रहा baba saheb का, baba saheb को हम आ, क्या जय भीम क्यों कहते हैं? देखिए, baba saheb एक महान व्यक्ति हुए हैं जिनके पास संसार के उस समय संसार में इतनी डिग्री किसी के पास नहीं थी, भारत में तो थी नहीं जितनी baba saheb के पास थी। baba saheb ने अपनी डिग्रियों के आधार पर, अपनी ताकत के आधार पर अंग्रेज़ों के साथ अपना समझौता किया, अंग्रेज़ों के साथ लड़ते रहे और लड़ते हुए जो अधिकार उन्होंने baba saheb ने अंग्रेज़ों से प्राप्त किए वो उनको हमें आज मिले हैं। और वो baba saheb ने जब अपने अधिकारों के बल पर अपने योग्यता के बल पर उन्होंने उनको एक संविधान कमेटी, जब भारत देश आज़ाद हुआ तो आज़ाद में यही अंग्रेज़ों ने रखा था भी अपना संविधान तो बनाओ। तो संविधान बनाने के लिए जो भारत के बड़े बड़े लीडर थे वो विदेशों में गए और विदेशों में कहने के बाद उन्होंने कहा, अफ्रीका वगैरह में भी गए, अरे आपके देश में डॉक्टर अंबेडकर हैं जो बहुत ही विद्वान हैं, आप उनसे संविधान को बनवाइएगा। तो बाबा साहब के पास वो आए और उनसे निवेदन किया, उनको मंत्रिमंडल में लिया और जाकर संविधान कमेटी के अध्यक्ष बने वो। और अध्यक्ष बनने के नाते सात और उनके साथ सदस्य थे, वो सातों के साथ हो कोई किसी की एक की डेथ होगी, एक विदेशों में दौरे पर रहे, एक कई का अपने राष्ट्रीय रियासत काम नहीं मिला। तो कई समय तो ऐसा आया कि बाबा साहब और उनके सेक्रेटरी एक मीटिंग में रहे तो सारा भार बाबा साहब के ऊपर आ गया। बाबा साहब ने ये संविधान जो है दो वर्ष अट्ठारह महीने और ग्यारह दिन में पूर्ण किया। यह संविधान छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ छप उन्नीस सौ क्या नाम छियालीस को ये इसके पास हुआ था संविधान, लेकिन ये हुआ है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ को इक्यावन को ये संविधान लागू हो गया। तो बाबा साहब एक संविधान जिसके अंदर हमें जो मनुस्मृति थी, मनुस्मृति के बाद जो हमारे पर प्रतिबंध लगाए गए थे, उन प्रतिबंधों से हमें छूट मिली। संविधान के हमारे अंदर हमें सब इसका हमें अधिकार मिला, समता का अधिकार मिला, स्वतंत्रता का अधिकार मिला, बोलने की आज़ादी मिली, कहीं जाने की आज़ादी मिली, अपने धर्म को फैलाने की आज़ादी मिली। इस वजह से संविधान के द्वारा हमें पर्याप्त अधिकार मिले और इसी वजह से उन्होंने अपने ही लिए नहीं, और बाबा साहब ने देखे उसके लिए नारी की मुक्ति के लिए भी अपना आंदोलन किया और नारी को उन मुक्त कराया, उनके अधिकारों को दिलाए, जो हिंदू धर्म में नारी को बिल्कुल बंधक के रूप में माना जाता था। इस वजह से यहाँ तक नहीं रुके, बाबा साहब ने 1942 में जब उनको लेबर मिनिस्ट्री बनाया गया और लेबर मिनिस्ट्री बनाने के बाद उस समय बहुत ही ज़्यादा उन्नीस सौ तैंतालीस में बहुत अकाल पड़ा और अकाल के साथ साथ चालीस हज़ार आदमियों की बंगाल के अंदर मृत्यु हो चुकी थी। उधर एक बारिश आई बहुत तकड़ी और गांव के गांव बह गए थे। उस समय बाबा साहब ने सोचा कि जो पानी की अधिकता है ये ठीक है, पानी ज़्यादा है, लेकिन इसको संजो कर रखा जाए ताकि आगे से काम ना किया जाए। उन्होंने ऐसे ही आठ बांधों की, बहुत सारे बांधों की प्रपोजल गवर्नमेंट के पास रखी और रियासतों से निवेदन किया कि भाई ये बांध बनाया जाए, जिसमें भाखड़ा बांध भी था, दिल्ली बांध भी था, जो कई वर्षों में पूरा हो गया। तो बाबा साहब एक देशभक्त और एक समाज सुधारक और एक अर्थशास्त्री भी थे, बहुत बड़े, क्योंकि नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन ने भी अपने कहा कि बाबा साहब अर्थशास्त्र के क्षेत्र में मेरे पिता तुल्य हैं और बाबा साहब ने पूरे संस मतलब पूरे भारतवर्ष को एक पहचान दी है, अर्थशास्त्र के रूप में, सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में, एक राजनीतिक के रूप में और एक नारी के मुक्ति के रूप में baba saheb का बहुत ही योगदान है। इसी से baba saheb को हम जय भीम करते हैं, ऐसे जय भीम करते हैं क्योंकि पूरे संसार में भी आज उनको जय भीम का नारा दिया जा रहा है, जय भीम मानने लगते हैं। आप भारत ही नहीं, विदेशों में baba saheb का बहुत ही प्रचार प्रसार है। और कोलंबिया यूनिवर्सिटी में देखिए भगवान बुद्ध की प्रतिमा लगी हुई है। संविधान बनाने के उसमें कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने उन्नीस सौ बावन में baba saheb को डॉक्टरेट ऑफ लॉ की उपाधि से सम्मानित किया था, डॉक्टरेट ऑफ लिट के उपाधि से सम्मानित किया था। इस वजह से आप भी जो बौद्ध मानने वाले हैं या अम्बेडकर क्राइस्ट हैं या सभी जो baba saheb को मानते हैं, उसमें आप ये बौद्धों का नहीं, आप बहुत सारे मुसलमान भी हैं, जय भीम करते हैं। और इस वजह से हम baba saheb को उनके सम्मान के लिए उनको हम जय भीम करते हैं और करते रहेंगे।
सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को, हमारे दर्शकों को ये बताने के लिए कि नमोबुद्धाय और जय भीम का कितना बड़ा महत्व है। जय हिंद।
धन्यवाद। और मैं आपको निवेदन करता हूं कि बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार करने में हमारा सहयोग प्रदान करें और बौद्ध धर्म और baba saheb के विचारों को देश में जन जन तक फैलाएं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।